एक नई कास्ट और नई फिल्म के साथ नज़र आने वाले है फरान अफ्तर वेल कौन सी फिल्म है क्या है कास्ट और कौन डारेक्ट करने वाला है बताऊंगे इस वीडियो में तब शार मैं हुरु दम्थाकुर और आप देख रहे हैं बॉलिवूड हैड्लाइन कई ऐसी फिल्म हैं जिरे देखने के लिए हर कोई बिताब रहता है जब की कास्ट ऐसी हो तो इंटरस्ट और भी ज़्यादा जग जाता है ऐसे में परान अफ्तर जिंदगी ना मिले की दोबारा में कैट्रिना कैफ के साथ में काम कर चुके हैं अब उनके साथ में एक फिल्म लेकर आरहे हैं गुर्मीद सिंग। गुर्मीद सिंग वो है जिनुन्हें डॉन में परान अवक्तर को असेस्ट किया था कई फिल्मों में कई सिर्योस में गुरमीट ज़ों है वो असिस्ट करे चुके हैं अब वो खुद की फिल्म डा Merci करने वाले हैं और साथ renew का नाम है और साथ ही इशान खटर सिदान चुतुवेदी को हम अज़ी देख चुके हैं यानि कि M.C. शेर उनके किस तरीकी की लैंग्वेज है किस तरीकी की लैंग्वेज ने करते हैं हर चीज बॉड़ी लैंगवेज हम अज़ेड़ी ज़ज कर चुकें और ऐसे में इशान खटर जो कि धड़क फिल्म में हमें नज़र आ चुके हैं इन तीनों का कॉम्बिनेशन यानि कि इन तीनों पर ट्रायल जब एक साथ परदे पर नज़र आएगा वो भी दरावनीक कॉमेडी के साथ में तो कैसा होगा excitement क्या अज़ाएगा विल्म को ले कि कैसी होगी फिल्म गुयमिज सेंग जो कि फिल्मों को लेकी अपना पहली बार डिरेक्ट्षन में डेब्यु कर रहे हैं और जो फॉलस्ट डेट्स डेब्यु होता है उसको लेके उमीदेश जादर जूर जाती है क्योंकि जोश नया होता है यहां तक कि काम पर फोकस भी जादर अच्छोता है ऐसे में परान अक्तर इसकर उपको प्रड्यूस करने वाले हैं और इन तीनों का ट्रायर देखने के रहे हम सभी बेताब है खेर इसका पहला पोस्टर आचुका है कैसा है यह पोस्टर आप जरूर देखेगा सोशल मेडिया पर और कॉमिन सेक्षर में अपनी राइज जरूर रखियेगा अभी के लिए इतना ही देखते रहे हैं पॉलिवर्ड हेड्लाइन्स